एक लैंडमार्क बिल्डिंग है ABL हाउस तो सबको पत्रू है गैजेटेड ओफिसर्स के लिए बनाई गई थी और 1951 का एक जियार है जिसमें साफ साफ दिया गया है कि वो सारी जमीन सरकार और जो भी गैजेटेड ओफिसर्स उसको लीज पे ले रहा है ये जो मुद्दा है ये पूना के एक बड़ी प्रॉपटी का मुद्दा है जो गजेटेड ओफिसर्स के लिए सरकार ने रखी थी 1951 का एक जियार है जिसमें बोला गया है कि इस प्रॉपटी जिसका नाम है विजेनगर विजेनगर प्रॉपटी के अराउंड 200 प्लोट्स गजेडेड ओफिसर्स को दिये जाएंगे वो प्लोट्स लीज पे दिये जाएंगे वो प्लोट्स आगे बेचे नहीं जा सकते अगर बेचना है तो जो ओरिजिनल ओनर्स हैं उनको सरकार से permission लेनी होगी और उनको सरकार को 50% profit 50% sale value देनी होगी लेकिन विजेनगर प्रॉपटी जो है जो बहुत बड़ी प्रॉपटी है जिसमें बहुत सारे 200 प्लोट्स हैं और सारे 1-1.5 एकर के हैं 24 एकर करीब की प्रॉपटी है उसमें almost 90% से ज़ादा प्लोट्स बिक चुके हैं और सरकार ने अपना नजराना कबूल नहीं किया है उनसे एक NGO है प्रश्टाचार विरोधी NGO जिन्होंने दो प्लोट्स का एक ABIL हाउस अविनाश भोसले का जो ओफिस है और एक दूसरे प्लोट के बारे में कलेक्τεर से तक्रार की कि इनका नजराना वसूल नहीं किया गया है कलेक्टर ने ओर्डर दिया कि ये नजराना वसूल करना चाहिए और उसकी कैल्कुलेशन करनी चाहिए और धंड भी लेना चाहिए 25 टका सेल वैल्यू पे लेकिन एक बहुत ही विचित्र प्रकरन हुआ एकनाथ खड़से ने डेवन्यू मिनिस्ट्री में इसकी अपील जब सुनी उन्होंने जिन एंजियों ने कैवियेट डाला था उन्हें नहीं बुलाया जो ओफिसर्स थे कलेक्टर ओफिस से वो नहीं गए और एक एक्स पार्टी ओडर देके इस ओडर को स्टे कर दिया ये बहुत ही डेंजरेस प्रेसीडेंट है क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो वो जो प्रॉपटी है जो 2500 से लेके 2000 करोड की प्रॉपटी है विजे नगर की उसका अगर 50% वैल्यू है तो वो 7500 करोड है जो सरकार का बनता है और अगर उसमें 25% दंड अड़ कर दे तो वो 1000 करोड के बहुत उपर जाती है प्रॉपटी की वैल्यू वो सारी प्रॉपटी ये प्रिसीडेंट लेके कह देगी कि सरकार को नजराना भढ़ने की जरूरत नहीं है ये सरकारी जमीन है सरकार को 1000 करोड का नुकसान करना बस क्योंकि ABIL को 50 करोड बचाने थे इसके लिए एकनाद खरसे ने सरकार का 1000 करोड का नुकसान किया है हम कहते हैं कि हम ऐसी politics की निंदा करते हैं हम ऐसी corruption की, crony capitalism की निंदा करते हैं हमारा demand है कि Chief Minister एकनाद खरसे का order revoke करें वो इस matter में एक inquiry रखें और सारे जो विजे नगर के plots हैं उनसे नजराना वसूल करें जो सरकार का बनता है और जो सरकार का पैसा है वो हमारा पैसा है आपका और मेरा पैसा है वो पैसा वापस लेके आए क्योंकि उस पैसे की हमें हमारे किसानों को हमारे बच्चों को बहुत जरूरत है आगे जाके आप पर्टी कैसा काम करेगी इसके बोट नी जाएगी या भी किसे बढ़ की आगे पहले तो हम चीफ मिनिस्टर को तक्रार देंगे हमें ऐसा यकीन है कि चीफ मिनिस्टर ने एकनात्खरसे के बहुत सारे ओडर्र रिवोक किये थे तो पहले हम देखते हैं कि वो क्या ये order review करते हैं क्या उसके बाद अगर वो नहीं करते हैं तो हम अपनी next steps decide करेंगे लेकिन ये बात सही है कि आज तक चीफ मिनिस्टर ने हमारी किसी भी corruption expose पे या किसी भी तक्रार पे अभी तक action नहीं ली है तो हमारी ज़्यादा उमीद नहीं है लेकिन हम अपनी कोशिश हम अपनी कारवाई जारी रखेंगे एकनाथ घर्से को तो पक्ष से निकाल देना चाहिए लेकिन उल्टा आज वो पक्ष पे भारी पड़ रहे हैं वो पक्ष में एखाम लगा रहे हैं कि उनको मंत्रीपत से क्यों निकाला क्योंकि पक्ष एक तरफ उनको मंत्रीपत से निकालता है दूसरी तरफ से उनको clean shit देता है तो बीजेपी खुद confused है कि आपने अंदर जो corruption है उसके खिलाफ क्या action लेनी चाहिए ये बीजेपी की बहुत बड़ी failure है उन्होंने एक प्रमाने एक transparent government का बादा किया था लेकिन वो वैसी ही corrupt है जैसे NCP की government ही उनमें और NCP में कोई फरक नहीं है Thank you । Sazhiye property average hundred crocs चीया है कशे 50 percent 50 crore तर्की property है महावे 50 % अबड़े ka 25 % दन भरना पड़े तो अगर हम ऐसी ॐंट करते हैं के अबी आई हाउस 75 crocs का अरक हमें Cosmos Bank को उनने उसी basis पर लिया है झाल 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 झाल